नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। महाशिवरात्रि एक ऐसा अवसर है, एक ऐसा दिन है जिस दिन आप भगवान शिव को खास चीज़ अर्पित करके आप अपनी ज़िंदगी की सारी मनोकामनाओं की पूर्ति कर सकते हैं। हम आपको बताएंगे कि भगवान शिव को क्या अर्पित करने से आपको क्या फल मिलता है। तो हमारे साथ बने रहिए, हम आपको बताएंगे कि महाशिवरात्रि के इस अवसर पर आप भगवान शिव को क्या अर्पित करें ताकि आपके ज़िंदगी में संतान की प्राप्ति, रोजगार, सुख समृद्धि और सारी मनोकामना आपकी पूर्ण हो। तो हमारे साथ बने रहिए, हम आपको एक एक चीज़ों पर से पर्दा उठा करके बताएंगे कि किस तरह से कैसे आप भगवान शिव की पूजा करें, क्या उनको अर्पित करें। लेकिन सबसे पहले जो खास बात है, देखिए भगवान शिव को जब भी आप कुछ अर्पित करते हैं तो सबसे पहले आप भगवान शिव को पतली जल की धारा अर्पित करें, फिर कोई अन्य चीज चढ़ाएं। जैसे अगर आप भगवान शिव को शहद चढ़ाते हैं या अर्पित करते हैं तो फिर जल की धारा अर्पित करना है। तो पूजा की शुरुआत कैसे करनी है? सबसे पहले आपको जल की धारा अर्पित करनी है। उसके बाद आप जो भी भगवान शिव को अर्पित करते हैं, जैसे कि शहद, घी, दूध या जो भी चीज़ अर्पित करते हैं, तो उसको अर्पित करने के बाद पुनः आपको भगवान शिव के ऊपर जल की धारा अर्पित करना है। जो तीसरी महत्वपूर्ण बात है कि भगवान शिव को कोई भी चीज़ अर्पित करते समय नमः शिवाय, नमः शिवाय, नमः शिवाय बोलते रहें। तो जब भी आप भगवान शिव को कोई भी चीज़ अर्पित करते हैं तो इन मंत्रों का जाप आपको नमः शिवाय, नमः शिवाय बोलते रहना है। अब हम सीधा चलते हैं कि भगवान शिव को क्या चढ़ाने से आपके ज़िंदगी में क्या फल मिलता है। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं कि शहद। देखिए, अगर आप भगवान शिव को शहद अर्पित करते हैं तो आपके ज़िंदगी में माँ लक्ष्मी का प्रवेश होगा, धन की प्राप्ति होगी, आपकी जो बोली है, जो भाषा है, उसमें मिठास आएगी। जब आप भगवान शिव को दूध अर्पित करते हैं तो दूध अर्पित करने से क्या होगा? संतान की प्राप्ति होगी, अच्छे स्वास्थ्य का वरदान मिलेगा, आपका जो एक्सीडेंट से एक्सीडेंट से सुरक्षा होगी, आपकी जो भी कार्य रुकी हुई है कार्य सिद्धि होगी और लंबी आयु का आपको वरदान मिलेगा। इसके साथ साथ जब आप भगवान शिव को दही अर्पित करते हैं तो इससे क्या होगा? आपके ज़िंदगी में संपन्नता आएगी, सुखद वैवाहिक जीवन की वरदान मिलेगा आपको। जब आप भगवान शिव को घी अर्पित करते हैं तो घी अर्पित करने से क्या होगा? आपकी जो ताकत है वो ताकत बढ़ती है, काम में सफलता मिलता है। अब हम आपको ये बताते हैं कि भगवान शिव को शक्कर अर्पित करने से आपकी ज़िंदगी में किस तरह की फल की प्राप्ति होती है। तो शक्कर अर्पित करने से आपके ज़िंदगी में सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है तथा आपके ज़िंदगी में धन की भी प्राप्ति होती है। इसके साथ साथ अगर आप भगवान शिव को इत्र अर्पित करते हैं Shivaratri के दिन तो आपका विचार पवित्र होगा, विवाह, नौकरी की बाधा दूर होगी। लेकिन आपको एक ध्यान रखना है कि जब भी आप इत्र अर्पित करें तो भगवान शिव को केवड़ी का इत्र ना चढ़ाएं या उसे अर्पित ना करें, ये आपको ध्यान रखना है। अगर आप भगवान शिव को फूल अर्पित करते हैं तो फूल अर्पित करने से क्या होगा, आपकी जो रोजगार की बाधा है वो दूर होगा। लेकिन आपको केतकी और केवड़े का फूल नहीं चढ़ाना है, इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। जब आप भगवान शिव को गन्ने का रस चढ़ाते हैं या अर्पित करते हैं तो इससे आपकी ज़िंदगी में संपन्नता आती है, धन आती है और संतान की प्राप्ति होती है। इसके साथ साथ जो महत्वपूर्ण बात है, अगर आप भगवान शिव को बेलपत्र अर्पित करते हैं तो इससे आपके ज़िंदगी में क्या लाभ होता है। देखिए, अगर आप भगवान शिव को बेलपत्र अर्पित करते हैं तो सबसे पहले आपकी जो पाप है उन पाप का नाश हो जाएगा। एक बेलपत्र अर्पित करने से तीन जन्म का पाप का नाश होता है, ये बात आप समझ लीजिए। इसके साथ साथ बेलपत्र अर्पित करने से आपकी जो रोजगार की समस्या है वो भी खत्म होगी, आपको मानसिक शांति मिलेगी। संतान से संबंधित जो भी समस्या आपकी ज़िंदगी में है सारी की सारी समस्या आपकी खत्म हो जाएगी अगर आप भगवान को बेलपत्र अर्पित करते हैं। बिना बेलपत्र का भगवान शिव की पूजा संपूर्ण नहीं होती है। अगर आप कुछ भी नहीं चढ़ाते हैं तो निश्चित रूप से आप भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाएं, कम से कम तीन बेलपत्र और ज़्यादा से ज़्यादा आपको एक से आठ या उससे ज़्यादा बेलपत्र भी आप चढ़ा सकते हैं। बेलपत्र की खास बात है कि एक ही बेलपत्र को आप जल में डुबा डुबा कर आप भगवान शिव को पुनः अर्पित कर सकते हैं। तो बेलपत्र आपको निश्चित रूप से चढ़ाना है महाशिवरात्रि के दिन शिवलिंग पर। और ये आप ध्यान रखिए, जो बेलपत्र जो तीन पत्ते वाली होती है, जिसका जो मुलायम भाग होता है वो भगवान शिव के ऊपर आपको चढ़ाना है। इसके साथ साथ जब आप भगवान शिव को भांग और धतूरा चढ़ाते हैं तो इससे आपकी ज़िंदगी का तनाव कम होता है, जीवन में अस्थिरता आती है। तो जीवन में अगर आपको अस्थिरता नहीं है, जीवन में हमेशा एक हलचल मचा रहता है, तो अगर आप भांग और धतूरा भगवान शिव को चढ़ाएंगे तो आपके जीवन में एक अस्थिरता आएगी, आपके जीवन में जो भागदौड़ है वो कम हो जाएगी। इसके साथ साथ जब आप भगवान शिव को अबीर या गुलाल चढ़ाते हैं तो इससे आपके ज़िंदगी में क्या फ़ायदा हो सकता है। देखिए, जब भी आप भगवान शिव को अबीर और गुलाल चढ़ाते हैं तो जो विवाह है, जो मुकदमे की समस्या है, इसका समाधान हो जाता है। इसके साथ साथ जब आप भगवान शिव के सामने, शिवलिंग के सामने एक मुखी घी का दीपक जलाते हैं, फिर आरती करते हैं, तो इससे आपके काम में सफलता आपको मिलेगा। जो भी काम आपकी रुकी हुई है वो काम बनना शुरू हो जाएगा।
अगर आप भगवान शिव को चंदन दोनों हाथों से लगाते हैं, शिवलिंग पर अर्पित करते हैं या उसको हल्के से मलते हैं शिवलिंग पर और फिर जल की धारा अर्पित करते हैं, तो आपकी ज़िंदगी में जो स्वास्थ्य की समस्या है, जो धन की समस्या है, वो भी दूर होगी। इसके साथ साथ अगर आप भगवान शिव को गंगा जल अर्पित करते हैं तो इससे आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी तथा हर पाप का नाश होगा। जल में अगर आप इत्र या गुलाब की पंखुड़ी मिलाकर भगवान शिव को अर्पित करते हैं तो इससे आपकी ज़िंदगी की जो सारे रोग है वो सारे रोग दूर हो जाएंगे। जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, भगवान शिव को पंचा अमृत अर्पित करना, यानी कि दूध, दही, घी, शहद, शक्कर मिलाकर अगर आप भगवान शिव को अर्पित करते हैं तो आपकी ज़िंदगी की जो भी मनोकामना है सारी मनोकामना पूर्ण होगी। तो मैंने आज आपको बताया कि भगवान शिव को क्या अर्पित करने से आपके ज़िंदगी में क्या फल मिलता है। अगर आप ये सारी चीज़ नहीं कर पाते हैं तो कम से कम आप भगवान शिव को जल की धारा अर्पित करें, उसके बाद कम से कम तीन बेलपत्र अर्पित करें और नमः शिवाय नमः शिवाय का जप करते रहें। जब आप चीज़ों को अर्पित करते हैं, जैसे आप बेलपत्र अर्पित करेंगे तो नमः शिवाय नमः शिवाय का जाप करते रहें, तो इससे निश्चित रूप से आपकी ज़िंदगी की जो भी समस्या है, जो मनोकामना है, वो पूर्ण होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि इस महाशिवरात्रि के शुभ अवसर पर वो भी अपने ज़िंदगी की जो समस्याएं हैं उस समस्या को ख़त्म कर सकते हैं और ये इन समस्याओं को समाधान वो पा सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।